सत्य खबर, सत्य, सती, बेबार एक ओर तो मानसून की बारिश से उमस भरी गर्मी से लोगों को कुछ राहत मिली है लेकिन दूसरी ओर भारी बारिश के पानी से शहर की सड़के लबालब हो गई है प्रशासन दुआरा पानी के निकासी के इntजाम ना होने के करण बारिश खासी शहर लोगों के लिए परिशानियों का सबब बन गया है मौंसून की बरसात ने प्रशासन के खोकले दावों की पोल खोल दी है जिससे लोगों को आने जाने में काफी दिक्तों का सामनाग करना पड़ रहा है स्थानिय लोगों का कहना है कि हासी में जब भी बारिश होती है सबजी मंडी, बस स्टैंड वे जीन चॉक रोड पर हर बार पानी भर जाता है इसके लिए कई बार प्रशासन के अधिकारियों से भी मिल चुके हैं लेकिन कोई भी सुनवाई नहीं होती हर साल स्थानिय दुकांदार बारिश के दिनों नार्किय जीवन जीने को मजबूर हो जाते है इस रोड पर कॉलेज, बैंक और धरमशाला, स्कूल भी है जहां हजारों की तादात में लोगों का आना जाना है सड़क पर पानी भरने के करण कई बार दुरगटनाओं का शिकार हो जाते हैं लेकिन प्रशासन है कि कुम्ब करण की नींद सोया हुआ है शहर वासी ने जन्द स्वास्त विभाग से मांग की है कि इनकी समस्या का जल्द समधान किया जाए नहीं तो शहर वासी आंदुरन की रहा पर चलने को तैयार हो जाएंगे अजना कोई समस्या का जिसका सीवरेज वेस्ता इतनी ठप पड़ी है कोई समधान जिस पानी का कोई निकास्ती नहीं इदर की सीवरेज चुटे पड़े हैं बारिस की दिनों में कई बार एक्सिड़न दो जुगा यहां पे मेरे समस्या मेरे साब से तीस साल सुट पर तुमेर को देखते हो गए तीस साल से मेरी दुभान है यहां पर पिछले तीस सालों से यही हाल है रोड बनते हैं बनाया जाते हैं तोरते फिर तोर देते हैं फिर बना देते हैं बट पानी का समधान कभी नहीं हुआ पाई पहले एक English Speaking Center भी है और बच्चे आज सुबह आई भी नहीं है इसका अन्दर और यहां उचाई भी नहीं है इतनी इतना ज़्यादा गड़े है यहां पर पानी की निकासी नहीं है हासी से केशव धमीजा के रिपोर्ट सत्या खबर सत्या सतीत बेबार सत्या